आपराधिक मामले में लंबे समय से फरार चल रहे असिस्टेंट कमिश्नर ट्राइबल को न्यायालय ने जारी किया नोटिस। मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले के तत्कालीन एवं वर्तमान में सिवनी जिले में पदस्थ सहायक आयुक्त अमर सिंह उइके पर डिंडोरी जिले में पदस्थापना के दौरान लगभग दो करोड़ों रुपए के छात्रवृत्ति, खेल सामग्री सहित अनेक घोटाले के आरोप लगे हैं, जिसकी शिकायत थाना कोतवाली डिंडोरी में दर्ज कर फरवरी 2024 से तलाश की जा रही की। कोतवाली पुलिस द्वारा अमर सिंह के संभावित ठिकानों सिवनी, मंडला, भोपाल, जबलपुर सहित गृह जिले शहडोल के सभी थाना क्षेत्रों में दबिश देकर पतासाजी की गई पर लगातार पुलिस की कार्यवाही से बचते हुए फरार चल रहे हैं। पुलिस द्वारा इनकी गिरफ्तारी पर पाँच हजार रुपये का इनाम भी घोषित किया गया है। लगातार लंबे समय से फरार चल रहे अमर सिंह उइके को न्यायालय मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट चंदन सिंह चौहान ने नोटिस जारी कर अपना पक्ष रखने के लिए समय देते हुए उपस्थित रहने का आदेश दिया है। उपस्थित नहीं होने पर धारा बयासी, तिरासी के तहत कार्यवाही करते हुए इनकी संपत्ति जब्त करने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि अमर सिंह उइके सिवनी जिला के सहायक आयुक्त है, जो पूर्व में डिंडोरी जिला में रहते हुए अनुसूचित जाति, जनजाति के छात्रवृत्ति, स्काउट, रेडक्रॉस, क्रीड़ा सहित अन्य मद में दो करोड़ का घोटाला किए थे, जिस पर फरवरी माह में धारा 420, 409, 34 के तहत मामला दर्ज किया गया था।
तात्कालिक सहायक आयुक्त अमर सिंह उइके के विरुद्ध लोकायुक्त की जाँच के बाद छात्रवृत्ति की राशियों में हेरफेर और गबन के मामले में अपराध पंजीबद्ध हुआ था 420, 409, 34 के तहत। कायमी बात से लगातार तात्कालिक सहायक आयुक्त की पता तलाश की जा रही है, पर सहायक आयुक्त लगातार आदतन अपराधी की तरह लगातार फरार चल रहे हैं। गिरफ्तार नहीं होने की दशा में न्यायालय को वारंट जारी करने हेतु निवेदन किया गया था, जिसमें बयासी तिरासी की कार्रवाई की जा सकी। वारंट भी जारी किया गया था, जिसमें एक महीने की अवधि थी। एक महीने की अवधि में जब सहायक आयुक्त गिरफ्तार नहीं किए हुए हैं तो उनके लिए सार्वजनिक तौर पर घोषणा समाचार पत्रों के माध्यम से जारी कराई जाएँगी और तय अवधि में अगर वह उपस्थित नहीं होते हैं तो संपत्ति अटैचमेंट की कार्रवाई की जाएगी। वर्तमान में जो रिकॉर्ड लोकायुक्त के द्वारा हमें दिया गया दो करोड़ उनसठ लाख रुपए का।